हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं हूं आशीष और आप देख रहे हैं trending blog YouTube channel. Friends, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि हाल ही में आप देखते हैं कि केंद्र सरकार ने और राज्य सरकारों ने सामान्य वर्ग के जो आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के जो सदस्य हैं उनको 10 परसेंट का जो रिजर्वेशन है वो देना शुरू कर दिया है। तो अगर आप मध्यप्रदेश के निवासी हैं तो आप इस समस्या से गुजर रहे होंगे। ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट बनवाने में आपको बहुत सारी दिक्कतें जा रही होंगी और मैं इसी वीडियो को लेकर आया हूं खासकर उनके लिए जो ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट बनवाना चाहते हैं और उनको पता नहीं है कि कैसे ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट बनता है, उसके लिए क्या-क्या करना होगा। तो मैं फ्रेंड्स आपको बता दूं कि आपने देखा होगा यूट्यूब में बहुत सारे वीडियोस डले हैं जो अन्य प्रदेश से संबंधित हैं, बिहार हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया। यहाँ पर आप देखें तो यहाँ पर ऑनलाइन सुविधा है, ऑनलाइन आप अप्लाई कर सकते हैं और आपका जो ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट है बहुत आसानी से बन जाता है। अगर आप मध्यप्रदेश के निवासी हैं और आपके पास में ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट है तो इसका मतलब ये है कि आपने बहुत उस उसके लिए प्रयास किए होंगे, आप तब उसको बनवा पाए होंगे। सामान्य तौर पे बहुत से ऐसे कैंडिडेट हैं जो इस कैटेगरी में आते हैं ईडब्ल्यूएस में, लेकिन उनका सर्टिफिकेट अभी तक इशू नहीं हुआ है और बहुत सारी जो जॉब्स निकल रही हैं वो चाहे सेंट्रल हो चाहे स्टेट लेवल की हो, उन सभी में ये चीज़ें मांगी जाती हैं। परिणाम ये होता है कि वो ईडब्ल्यूएस जो कैटेगरी है उसको सेलेक्ट नहीं कर पाते हैं, जनरल कैटेगरी है उन्हें सेलेक्ट करनी पड़ती है। इस वीडियो में बताने वाला हूँ पूरी जानकारी, क्योंकि मैंने अपना बनवाया हुआ है सर्टिफिकेट। मैं मध्यप्रदेश में गौरिहार तहसील का निवासी हूँ, तो मैं इस वीडियो को लेकर आया हूँ ताकि आपको जानकारी मिल जाए आपको क्या-क्या करना है, ताकि आपका फालतू जो रुपया है वो भी बर्बाद ना हो। तो चलिए मैं आपको लेके चलता हूँ सीधे अपने जो सर्टिफिकेट है और कौन-कौन से कागज़ लगेंगे ये भी मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो चलिए चलते हैं। ये फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख लीजिए कि ये एक फॉर्म है, हालांकि ये पूरा फॉर्म नहीं है। जब आप फॉर्म खरीदेंगे तो जैसा कि आप जानते हैं कि ऑनलाइन सुविधा नहीं है मध्यप्रदेश में, तो जब आप तहसील जाते हैं तो तहसील के आसपास जो दुकानें होती हैं उनमें जाके आप बोलेंगे कि ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट हमें चाहिए है, तो कई बार हो सकता है कि जो दुकान वाला है वो ना समझे कि ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट क्या है या हमें आवेदन पत्र चाहिए है E W S certificate E W S certificate के लिए। जब आप ऐसा बोलेंगे तो कई बार पूछते हैं कि ईडब्ल्यूएस क्या है, तो आपको बोलना है कि जो सामान्य वर्ग के जो सदस्य हैं और जो आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं उनके लिए एक सर्टिफिकेट बनता है जिसमें 10% का आरक्षण मिलता है, हमें वो चाहिए है। तो बहुत से जो दुकान वाले हैं वो एक कॉपी फ़ोटो कॉपी करा के रखे हुए हैं और उसी की फ़ोटो कॉपी करके आपको दे देते हैं।
इसमें सात से आठ पेज होते हैं। तो मैं आपको बता रहा हूँ कि जो पहले यहाँ पर एक महत्वपूर्ण पेज है, आय एवं संपत्ति प्रमाण पत्र के लिए घोषणा पत्र नोटरी से प्रमाणित कराएं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप देखें कि ये आपका होगा और इसके पहले भी तीन चार आपको पेज मिलेंगे क्योंकि वो मेरे यूज हो चुके हैं इसलिए वो मेरे पास में नहीं है। लेकिन मैं यहाँ पर आपको बता दे रहा हूँ कि एक जो पेज होगा वो आय और संपत्ति से संबंधित होगा, जिसमें आपको खुद बताना होगा कि मेरी आय कितनी है, मेरी संपत्ति कितनी है, वो सब चीज़ें। और वहाँ पर आपको अपना जो ज़मीन जायदाद है वो भी सब आपको कितने कितने एकड़ है वगैरह, ये सब कुछ आपको लिखना होता है। और आपको अपना आधार नंबर या मतलब इसी तरह की जानकारी पूरी रहती है, इसी तरह का फॉर्मेट रहता है। जैसे मैं और मेरा परिवार नगरेतर ग्रामीण क्षेत्र में निम्न भूमि धारित करता है, तो यहाँ पर क्रमांक लिखें, ग्राम का नाम जहाँ पर भूमि है, आरजी नंबर, और यहाँ पर रकबा कितना है, कित-, कितने एकड़ ज़मीन है वो लिखना पड़ेगा। किसके नाम है, भूमि स्वामी माता के नाम है, पिता के नाम है, आपके नाम है, भाई के नाम है, किसके नाम है, वो सभी सदस्यों की लिस्ट यहाँ पे आपको देनी पड़ेगी। आवेदक का भूमि स्वामी से संबंध, जिनके नाम ज़मीन है उससे आवेदक का क्या संबंध है वो यहाँ पे लिखना पड़ेगा। इसके पश्चात अगर आप नगर पालिका क्षेत्र में हैं तो आपको इसको भरना है, अन्यथा आपको छोड़ देना है। इसके पश्चात जो अगला यहाँ पर देखें, मैं और मेरा परिवार नगर पालिका क्षेत्र अंतर्गत आवास धारित करता है, यानी कि यहाँ पर मकान के बारे में आपको बताना है कि आपका जो मकान है वो कहाँ पर है, नगर पालिका में है या गाँव में है। अगर गाँव में है तो भी यहाँ पर आपको लिखना है कितने बाई कितने फीट में आपका जो मकान है वो कितना है, और यहाँ पर मकान किसके नाम है वगैरह वगैरह आप लिख देंगे, कुछ भी माता का नाम है पिता का नाम चलेगा। और नीचे यहाँ पर आप देखें, यहाँ पर आपको घोषणा कर्ता के हस्ताक्षर, तो अपने आपको हस्ताक्षर करने होंगे और यहाँ पर आपको स्थान लिखना होगा। आगे यहाँ पर फ्रेंड्स देखें कि बहुत से लोग हैं और जब आप इसके बारे में पूछते हैं किसी से तहसील में जाके, तो वो बोलते हैं कि आप स्टाम्प खरीदो, उसमें आप नोटरी कराओ और उसमें घोषणा पत्र लिखो। ऐसा कुछ भी कराने की ज़रूरत नहीं है। आपको इसमें नोटरी से प्रमाणित कराएं तो जो, जो वकील होगा उसके पास जाएंगे तो वो यहाँ पर कुछ फ़ोटो चिपकाएगा और अपनी सील वगैरह लगाएगा, तो वो पचास से सौ रुपये ले लेता है। मुझसे यहाँ पर सौ रुपये लिए थे, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि पचास रुपये ही लगते हैं नोटरी से प्रमाणित करवाने के, तो ये आपको खर्च लगेगा। आगे हम बात कर लेते हैं कि ये तो महत्वपूर्ण दस्तावेज है। इसके पहले तीन चार फॉर्म पेज रहते हैं। मैंने जैसे बताया आय और संपत्ति प्रमाण पत्र के लिए जहाँ पर आपको जानकारी रख देनी होती है। फिर अगला जो पेज होता है वो होता है पटवारी का, यानी कि जो हल्का पटवारी है वो अपनी जो रिपोर्ट है वो प्रतिवेदन देता है, तो उसका भी एक फॉर्म रहता है, तो जिसमें वो यही सब जानकारी भरता है और नीचे वो अपने यहाँ पर साइन करेगा, उसकी जगह रहती है, तो उसको यहाँ पर आपको साइन कराना है, अगल बगल कहीं पर नहीं कराना है, वो यहाँ पर साइन करेगा। और सभी जानकारी, आपका नाम, आपके पिता का नाम और आपका ग्राम कौन सा है वो लिखेगा। आप भी लिख सकते हैं, लेकिन ये जो जो ज़मीन है, जायदाद है, उसकी पूरी जानकारी वही लिखेगा। आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनसे देखकर। इसके पश्चात जो एक सर्टिफिकेट होगा जो सचिव के लिए होगा, ग्राम के लिए होगा, यानी कि वहाँ पर आपको सचिव के सील लगेगी यहाँ पे और साइन साइन करवा सकते हैं, ज़रूरी नहीं सील हो तो सचिव उसको भरेगा, आप भर सकते हैं, उससे सील बस लगा, लगवा सकते हैं। तो दो फॉर्म आपके ये हो जाएंगे। इसके पश्चात एक होगा इश्तिहार। तो इश्तिहार में आपको फ्रेंड्स क्या करना है कि इश्तिहार को आपको भरना है, वहाँ पर अपना नाम भरना पड़ता है, पिता का नाम और हल्का यानी कि आपका गांव कौन सा है वो आपको लिखना पड़ता है और वहाँ पर नायब तहसीलदार, नायब तहसीलदार या तहसीलदार ऐसा करके यहाँ पर लिखा रहता है। तो उसको भर के आपको अपने गाँव के ही उस पेज के पीछे चार लोगों के साइन करा लेना है अलग अलग। इसके पश्चात आपको जाना है अपनी तहसील में। इन ये जो फॉर्म है उसके साथ में आप कौन कौन सी चीज़ें लगाएंगे इस बात का भी आपको ख्याल रखना है। तो मैं फ्रेंड्स आपको बता दूं, सबसे पहले आपको लगाना है आधारकार्ड, अपना आ, अपना आधारकार्ड लगाना है, साथ में आपका जो जिस परिवार में जितने सदस्य हैं उन सभी का आपको आधारकार्ड वहाँ पे लगाना है। अपनी जो समग्र आईडी है उसको, समग्र परिवार आईडी उसको लगाना है। इसके पश्चात आप यहाँ पर देखेंगे कि आय प्रमाण पत्र लगवाना है, पिता के नाम आय प्रमाण पत्र, जिसके भी नाम हो आय प्रमाण पत्र लगवाएंगे, कितने की आय है वो आपको यहाँ पर दिखानी पड़ेगी। इसके पश्चात जो आपके ज़मीन के जो दस्तावेज हैं ऑनलाइन निकलते हैं उनकी आपको फ़ोटोकॉपी लगवानी होगी। जैसे मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ कि ये मैंने <clears throat> निकलवाए हुए थे, इस तरह से आपके फॉर्म भी खतौनी वगैरह इस तरह से जो भी आपकी ज़मीन हो उसकी पूरी लगा के आपको पीछे लगानी पड़ेगी, ये चीज़ आपको लगा देनी है। तो ये मैंने लगाई हुई थी। और इसके बाद कौन सी चीज़ बची, आ, हाँ, आपको निवास प्रमाण पत्र भी इसमें आपको लगा देना है। तो एक तो हो गया आपका आधारकार्ड सभी परिवार के, और आपको समग्र परिवार आईडी की फ़ोटोकॉपी लगानी है, और आपको जो आय प्रमाण पत्र है वो लगाना है, और आपको लगानी होगी जो आपकी ज़मीन जायदाद की चीज़ें हैं वो सब चीज़ें लगानी होगी। इतना इसमें लगता है और फालतू की चीज़ नहीं लगती। मैं फ्रेंड्स बता दूं, मैंने इतना ही करवाया है। मैंने एक बार पहले करवाया था तो उसमें ढेर सारी चीज़ें मुझसे लगवाई थी, उसमें काफ़ी सारा मेरा खर्च हो गया था, लेकिन इसमें ज़्यादा कुछ खर्च नहीं होता है। अब मैं फ्रेंड्स आपको बता रहा हूँ कि जो प्रारूप रहेगा वो कुछ इस तरह का रहेगा। यहाँ पर फ्रेंड्स देखें कि ये जो सर्टिफिकेट है ये आपको मिलता है, लेकिन फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि कई लोगों को पता नहीं है। तो जब आप फॉर्म लेते हैं तो जैसे इसमें यहाँ पर देखिए हिंदी वाला है, यानी कि राज्य सरकार के लिए फॉर्मेट है, और पीछे आप यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर मैंने नाम वगैरह भर भर रखा है। तो यहाँ पर आप देखें कि जो जहाँ से आप फॉर्म ख़रीदते हैं तो इसकी फ़ोटोकॉपी करा के दे देते हैं। तो फ़ोटोकॉपी कराने से एक गंदा काफ़ी सारा पेज हो जाता है, अगल बगल इस तरह से बॉर्डर वगैरह उसके दिख रहे हैं फ़ोटोकॉपी के। तो ये फॉर्म अच्छा नहीं लगता है और इसको आप ऐसे भरेंगे, आप ऐसे देख सकते हैं नाम वगैरह सब कुछ आपको इस तरह से भरना होगा और यहाँ पर आपको फ़ोटो लगानी होगी, फ़ोटो के ऊपर आपको अपना साइन करना होगा और यहाँ पर आपकी जो तहसीलदार है उनकी सील लगेगी, साइन होगा और ये चीज़ यहाँ पे होनी है। इसके बाद जो अगला फॉर्मेट है इंग्लिश वाला, ये सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए है तो इस तरह का फॉर्मेट रहेगा। लेकिन मैं फ्रेंड्स आपको बता दूं कि ये सब फॉर्मेट गंदा आ रहा था, यानी कि फ़ोटो को फोटो कॉपी की फ़ोटो कॉपी हो रही है बार बार, तो इसलिए पूरा फॉर्म कई बार कट जाता है। यहाँ पर देखें कि ये जो साइड का जो लाइन है वो यहाँ पे नहीं दिख रही है, आप इस तरह से देख रहे होंगे तो गंदा दिख रहा है। तो मैं फ्रेंड्स आपको बता दूं कि इन्हीं फॉर्म को मैंने देखकर अपना जो फॉर्म है मैंने खुद ही टाइप किया हुआ था और इस तरह से फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि ये मैंने इंग्लिश का अपने मोबाइल के माध्यम से ही इसको टाइप कर लिया था, एक डॉक्स करके एप्लीकेशन है उसके माध्यम से। तो ये फ्रेंड्स आप देखिए, यहाँ पर मैंने लिखा हुआ था government of Madhya Pradesh, name and address the authority using the certificate, code tehsildar, tehsil Gaurihar, district Chhatarpur MP और पिन नंबर यहाँ पर लिखा है। Income and asset certificate to be produced by economically weaker sections यहाँ पे डाला था और यहाँ पे आएगा सर्टिफिकेट नंबर, डेट जब जिस दिन इशू करी जाती है। इसके बाद वैलिड फॉर द ईयर 2020-21 और इस तरह से मैंने इसको लिखा हुआ था। और जैसा कि आप यहाँ पर देखेंगे, this is to certify that Shri Shrimati Kumari, और इस तरह से सब कुछ मैंने इसको अपने मोबाइल से टाइप कर लिया था, यानी कुमारी पूजा देवी चौहान, डॉक्टर लेट श्री करण सिंह चौहान, इस तरह से पूरी जानकारी मैं यहाँ पे भरी हुई थी। और मैंने डेट वगैरह यानी कि 2020-21 के लिए माना है, तो ये सब चीज़ें। और इसके पश्चात यानी कि इसको कहीं पर भी पेन से मैंने नहीं भरा है, अपना नाम वगैरह ये, ये, ये जो फॉर्म है मैंने अपने सिस्टर का बनवाया हुआ था, मैंने अपना भी बनवाया है, लेकिन यहाँ पर मैं वीडियो में आपके मैं जो आपको अपने सिस्टर का दिखा रहा हूँ कि कैसा बना। इस तरह से यहाँ पे यहाँ पर देखिए कि पूजा देवी चौहान को ऊपर से अभिप्रमाणित किया गया है और यहाँ पर सील लगाई गई है और यहाँ पर भी सील लगाई गई है और यहाँ पर साइन है। तो इस तरह से फ्रेंड्स आपका जो सर्टिफिकेट है वो बनेगा। बस जो चीज़ें हैं आपको थोड़ा परेशान होना पड़ेगा। कई बार जो तहसील के बाबू हैं वो रुपए लेने के चक्कर में रहते हैं, आपको परेशान करते हैं, तो आपको रुपया बिल्कुल भी नहीं देना है और एक दो दिन हो सकता है आपको परेशान करें और ये जो सर्टिफिकेट आपका बन जाएगा। लेकिन मैं फ्रेंड्स बता दूं कि इसके लिए आपको लगना पड़ेगा, क्योंकि एमपी में बहुत सारी समस्याएं बड़ी मुश्किल में सर्टिफिकेट को बनाते हैं, परेशान होना पड़ता है ज़्यादा। तो ये फ्रेंड्स आप देख देख सकते हैं कि ये इंग्लिश वाला है, मैं आपको दिखा रहा हूँ जो हिंदी वाला है, यानी कि जो राज्य सरकार के लिए फॉर्मेट होता है वो। तो यहाँ पर इसको भी मैंने टाइप किया हुआ है खुद से और मोबाइल से ही टाइप कर लिया है। अगर आप मोबाइल को ठीक तरीके से यूज कर लेते हैं तो जो डॉक्स एप्लीकेशन है उसको आप इंस्टॉल कर लें, उसके माध्यम से ही बहुत आसानी से आप टाइप कर पाएंगे, आपको कुछ भी ज़्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। तो यहाँ पर देखिए न्याय न्यायालय तहसीलदार तहसील गौरिहार जिला छतरपुर मध्यप्रदेश आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के सदस्य का प्रमाण पत्र, प्रमाण पत्र का आर सी एम एस क्रमांक यहाँ पर लिखा हुआ है और डेट लिखी हुई है वित्तीय वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए यह प्रमाणित किया जाता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सब कुछ मैंने लिखा हुआ है, जैसा कि उसमें लिखा हुआ था उसी तरह से मैंने टाइप किया है, ताकि ये जो भरने में है, जब हम हाथ से भरते हैं तो वो थोड़ा अच्छा नहीं लगता, लेकिन इस तरह का फॉर्मेट देखने में भी आपको अच्छा लगेगा और बहुत ही ऑफिशियल लगता है। तो ये पूरा का पूरा मैंने इस तरह से बनवाया है और इस तरह से यहाँ पे सील और साइन आपकी हो जाएगी। और अब आप बहुत ही आसानी से जो ईडब्ल्यूएस की जो कैटेगरी में आप आ जाते हैं और उसका लाभ ले पाएंगे। तो मैं फ्रेंड्स आपको बता दूं कि अगर आप एक बार ये सर्टिफिकेट बनवा लेते हैं तो अगली बार बनवाने में आपको दिक्कत नहीं जाएगी, इसलिए फर्स्ट टाइम आपको लगना ही पड़ेगा और इसको हर हाल में बनवा लें और बिल्कुल भी आलस ना करें, क्योंकि अगर आप आलस करेंगे तो इसका लाभ नहीं ले पाएंगे। अगली बात यह है कि वर्तमान में एमपी में बहुत कम बनाए जा रहे हैं। अगर आप बनवा लेते हैं तो आपको लाभ जल्दी मिल जाएगा, क्योंकि ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट में जो आवेदक हैं, जो कैंडिडेट हैं, वो कम रहेंगे, क्योंकि आने वाले समय में अगर ये ऑनलाइन सुविधा हो जाती है तो सभी के लिए आसान तो हो जाएगा, लेकिन वहाँ पर संख्या काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि हमें इसका लाभ लेना चाहिए तो जितनी जल्दी हो जाएगा उतनी जल्दी आप पाएंगे, यानी कि जल्दी आओ जल्दी पाओ जैसा यहाँ पे सिस्टम है। तो इस ये फ्रेंड्स मेरा मानना है कि ये एक पहला वीडियो है जो एमपी में कैसे ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट बनता है, जो बिल्कुल लाइव दिखाया गया है आपको, और मेरा मानना है कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आएगा। फ्रेंड्स यदि ये वीडियो आपको पसंद आया है और इसी तरह की वीडियोज़, इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल Trending Blog को आप सब्सक्राइब कर लें। हम इसी तरह की वीडियोज़ हमेशा लेकर आते रहते हैं। फ्रेंड्स इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।